Hello students, I Rachna Sharma. I welcome you all my YouTube channel Sharma Study House. Today we are going to solve 9th class English worksheet number 61 and dated on 3rd of uh, December 2020. तो बच्चों आज हम आपका चैप्टर है जो सेवन एट चैप्टर है आपका रीच फॉर द टॉप, जिसमें फर्स्ट पार्ट आपका संतोष यादव है जो आपकी मंडे की वर्कशीट ट्यूसडे की वर्कशीट में था। तो आज हम आपकी थर्सडे की वर्कशीट सोल्व कर रहे हैं जिसमें उसका सेकंड पार्ट यानी कि Maria Sharapova का के बारे में है, जो एक टेनिस प्लेयर हैं, जो एक रशियन गर्ल हैं, जो रशिया के लिए टेनिस खेलती हैं और जो 10 साल की उम्र में ही अमेरिका यूएसए गई थी टेनिस की प्रैक्टिस के लिए। तो पढ़ना शुरू करते हैं Maria Sharapova. Maria Sharapova has been a number of the one number one tennis player at the age of 18 year old. जब वो 18 साल की थी Maria Sharapova, वो नंबर वन टेनिस प्लेयर थी। There is something and odds with Maria Sharapova with her smile and dress. देखिए यहाँ पर कुछ ओड है उनकी, यानी कि कुछ मैच नहीं करती उनकी मैच, उनकी स्माइल और उनकी ड्रेस, यानी कि उनकी ड्रेस जो थोड़ी मतलब तड़कीली भड़कीली सी और उनकी स्माइल बड़ी प्यारी सी होती है। This lifted her on 22 August 2005 the word there is something और number of one position women's tennis. उन्हें 2022 अगस्त 2005 में उन्हें नंबर वन की पोजीशन में रखा गया, जो टेनिस की प्लेयर थी, जो लेडीज़ जो वुमेन्स जो टेनिस प्लेयर थी उनमें नंबर वन रखा गया। She is a Siberian teenager, वो साइबेरिया की टीनेजर लड़की थी। It took her four years to achieve the top position, और चार साल लगे उन्हें टॉप पोजीशन पे आने में। Maria Shah Maria's climb to upward start in nine years before. उनकी जो आगे बढ़ने की जो इच्छा थी वो नौ साल पहले ही शुरू हो चुकी थी। She was not yet ten, वो दस साल की भी नहीं थी। When she was sent to train in America, जब जब वो ट्रेनिंग के लिए अमेरिका भेज दी गई थी। And trip to Florida with her father Yuri, उनके पिता के साथ, पिता यूरी के साथ उनकी वो ट्रिप थी। But her own the line the success and stardom, जो जो स्टारडम जो फेमस है, ये सक्सेस है, जो भी ने जो मिली, तो उसकी लाइन में जब वो चली, यानी कि जब उन्होंने शुरुआत की तो उनके पिता उनके साथ थे। But it means that सब separation also two years from her mother, यानी कि येलेना। उनकी माता का नाम येलेना, पिता का नाम यूरी। वो अपनी माँ येलेना से दो साल तक अलग रहीं, यानी कि अमेरिका में एक्चुअली ऐसा हुआ था, अमेरिका में उनके फादर उनके साथ जा पाए थे, उनकी मदर का वीज़ा नहीं बना था, तो उन्हें अपनी माँ से दूर रहना पड़ा था और ये उनके लिए बहुत बड़ी चुनौती थी। Yelena had to live in Siberia due to the visa restriction. देखिए आया यही आया आगे, येलेना को साइबेरिया में रहना पड़ा क्योंकि उनकी वीज़ा की कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, वीज़ा नहीं बना था उनका। Maria stay and training in USA. Maria US में रुकी, वहाँ पर training Lee. Maria recalls she felt lonely in USA. वो बताती है कि उन्हें अकेला पर महसूस होता था यूएसए में। She missed her mother greatly, वो अपनी माँ को बहुत याद करती थी। Her father also could not see her mother.
उनके पिता भी उनकी मम्मी से नहीं मिल पाते थे। Her earn only as much as to keep her tennis training going. वो इतना कमाते थे कि जिससे उनकी टेनिस ट्रेनिंग होती रहे। She was young, वो जवान थी, सॉरी वो वो छोटी थी। She was young, वो छोटी थी। She used to tidy up and room and the clean it. उन्हें हमेशा क्या कहा जाता था कि कमरा साफ रखो, इसे साफ सफाई का ध्यान रखती थी वो, क्योंकि उनके सीनियर्स बोलते थे कि तुम्हें कमरे को साफ रखना है। The seniors would make her to do. उनके सीनियर्स उन्हें ऐसा कहने करने के लिए बोलते थे। This made her determine and mentally tough. और इस चीज़ ने उन्हें कमज़ोर नहीं किया, डिटरमाइन किया, दृढ़ निश्चय किया और मेंटली वो टफ हो गई। She also learn how to take care to herself. उन्हें इस बात से ये भी सीखने को मिल गया कि उन्हें खुद की केयर कैसे करनी है। She never thought of quitting. उन्होंने कभी भी क्विट करने का नहीं, छोड़ने का नहीं सोचा कि मैं छोड़कर जाऊं, अपने घर जाऊं। वो होम सिक मम्मी की याद आती थी, लेकिन वो कभी होम सिक नहीं बनी कि घर पे चली जाऊं छोड़ छाड़ कर। उन्होंने उस सबको फेस किया। She knew what was wanting wanted. वो जानती थी कि कि what she wanted, कि वो क्या चाहती हैं। This toughness is still there in her. और टफनेस उनमें अभी भी थी, जो उन्होंने बचपन में सीखा वो उनमें अब तक था। Maria become number one. Maria number one बन गई। She bagged the ladies single crown of the Wimbledon 2004। उन्होंने विम्बलडन दो हज़ार चार में विम्बलडन का क्राउन जीता। She became world number one in 2005 और 2005 में वो नंबर वन बन गई। हर मंत्र ऑफ सक्सेस, उनकी सक्सेस का मंत्र क्या था? Maria has journeyed from Siberia to top top of the women's tennis. वो साइबेरिया की टॉप वुमेन की टेनिस में गिनी जाने लगी थी। It has tough to heart of tennis fans. It is touch the heart. उन्होंने जो टेनिस के जो फैंस थे, जो टेनिस के जो प्रशंसक थे, उनका दिल जीत लिया था। This tells that the sacrifice were worth it. वो कहती हैं कि उन्होंने जो सेक्रीफाइस के जो बलिदान किए हैं उनकी कीमत है ये कि मैं आज इतनी ऊंचाइयों पर हूँ। She says that she works hard at what she does. उनको कहती हैं कि उन्होंने हार्ड वर्क किया और वो हार्ड वर्क करती हैं। Maria speaks then America accent. वो अमेरिका अमेरिकन एसेंट में बोलती हैं, अमेरिका की भाषा में बोलती हैं। She shows her pride to be Russian, लेकिन वो प्राइड करती हैं रशियन होने पर। She says that her blood is Russian. वो बोलती हैं कि उनका जो ब्लड है, उनका खून रशियन है। However the US is big part of his life. हालांकि उन्होंने अपने जीवन का बहुत बड़ा हिस्सा यूएस में स्पेंड किया है। She has expert she will play the Olympics for Russia if they want to do her to play. वो चाहती हैं कि मैं रसिया के लिए खेलूं, अगर वो मुझे चाहते हैं, वो चाहते हैं कि मैं खेलूं उनके लिए, तो मैं उनके लिए ही खेलूँगी।
अब बच्चों, आपने चैप्टर पढ़ा, अब question number one, task first का क्वेश्चन नंबर वन कर लेते हैं। Why was Maria sent to US? तो Maria Sharapova sent to US for the training of the tennis with her father, अपने पिता के साथ। She was only ten year old, जब वो केवल दस साल की थी। क्वेश्चन नंबर टू है, what does Maria like to do as her hobbies? उसकी हॉबीज़ क्या थी? Like any numbers of teenage, जैसे कि बाकी बच्चों का होता है, टीनेजर जो बच्चे होते हैं, Maria Sharapova Sharapova list fashion, singing, dancing hobbies, उनकी ये हॉबीज़ थी। She loves, यहाँ पर डी नहीं है, शी है, एस है। She loves reading the novels और ऑर्थर कैनन डॉयल। वो आर्थर कॉनन डॉयल के एक राइटर हैं, इनके नोवेल पढ़ना भी पसंद करती थी। Question number third is, what were Maria special achievement in 2004? 2004 में उनकी स्पेशल अचीवमेंट क्या थी? It was the key of her beginning of the women single crown. उन्हें विम्बलडन का 2004 में क्राउन जीता था। And the meteoric rise the world number of the one one sport of following year, और अगले साल में वो दुनिया के सबसे वर्ल्ड नंबर वन खिलाड़ी गिनी जाने लगी टेनिस की 2005 में। अब फोर क्वेश्चन देखिए, how did Maria Sharapova learn quite early in life the tennis excellence would only come its price? के उन्होंने कैसे सीख ली, जल्दी ही जल्दी सीख गई थी वो कि टेनिस की जो एक्सीलेंस है वो कैसे हो सकती है कि वो एक कीमत से हो सकती है, यानी कि उन्हें जो बलिदान किए हैं उसकी कीमत है ये। Her father was hard working, उनके पिता जो थे बहुत हार्ड वर्किंग थे। Her hard work as much as could to keep her tennis training going, so he could not see her either. उन्होंने कैसे उन्होंने देखा कि कितनी बड़ी कीमत चुकानी पड़ रही है। उनके पिता हार्ड वर्क करते थे, उनसे मिलने भी नहीं आते थे उनकी ट्रेनिंग पर, तो उसे पता चल गया कि उसकी कैसी कीमत जो उन्होंने उन्हें जो एक्सपर्ट होना था टेनिस में, तो उसकी कीमत उन्हें इस तरह से चुकानी पड़ रही थी कि उनके पिता भी उनसे नहीं मिल पा रहे थे। टास्क टू में देखिए, according to Maria what helps us become successful. Maria के अकॉर्डिंग हमें क्या हेल्प करता है सक्सेसफुल होने में। टास्क टू का क्वेश्चन नंबर वन है, देखिए answer number one, Maria Sharapova reveal that, वो बताती हैं कि उनकी अपना सीक्रेट उनकी सक्सेस के पीछे इन हर कॉम्पिटेटिव ड्राइव, जो उनकी कॉम्पिटेटिव ड्राइव थी, which has help her to achieve triumph in every aspect of life, कि जो उन्होंने जीवन में जो भी विजय प्राप्त की है, जो भी उन्हें जीत मिली है, वो उनकी कॉम्पिटेटिव जो उनकी प्रतियोगिता जो उनके मन में थी, एक प्रतियोगी जो उनके मन में विचार थे, उससे उन्हें वो सक्सेस मिली। क्वेश्चन नंबर टू है, what does Maria say about the sacrifice she had made. वो क्या कहती हैं जो उन्होंने सेक्रीफाइस किए।
उसके बारे में। Maria Sharapova was taken away at the very young age from her mother because वो Maria Sharapova अपनी मम्मी से दूर चली गई थी, वो छोटी थी क्योंकि father want to her become a very successful tennis player, क्योंकि उनके पिता चाहते थे कि वो बहुत एक सक्सेसफुल टेनिस प्लेयर बने। Her father was working as much as he could to keep tennis training going, so he could not see her me either. वो बताती हैं कि उनके पिता बहुत हार्ड वर्क करते थे, दिन रात काम करते थे, उनसे मिलने भी नहीं आते थे, जिससे कि मेरी ट्रेनिंग चलती रहे। तो इस तरह से उन्होंने कीमत चुकाई थी, एक तरह से सेक्रीफाई हुए थे उनके ये सारे। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, what do you think Maria wants to play tennis for Russia? आपको क्यों लगता है कि Maria Sharapova जो है वो रशिया के लिए टेनिस खेलना चाहती थी? Maria Sharapova speaks with pronounced American accent, वो अमेरिकन एसेंट में बोलती हैं। She proudly pride to her Russian nationality, वो घमंड करती हैं, मतलब प्राउड फील, गर्व महसूस करती हैं कि वो रशियन है। She says I am Russian, वो बताती हैं कि मैं रशिया, मैं रशियन हूँ। यहाँ पर एन भी आएगा। It is true that, वो बताती हैं कि उनका बहुत बड़ा एक पार्ट जीवन का वो यूएस में बीता है। But I have Russian citizenship, लेकिन मेरे पास रशिया की सिटीजनशिप है, नागरिकता रशिया की है। My blood is totally Russian, मेरा जो खून है वो टोटली रशियन है। I will play Olympic for Russia if they want me, मैं रशिया के लिए ज़रूर खेलूँगी अगर वो चाहेंगे। तो इस तरह से हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड तक हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, how did Maria Sharapova learn quite early in life the tennis excellence would be only come at a price. मैंने आपको को ये जो क्वेश्चन था इसकी गलत एक्सप्लेनेशन दे दी है। इसकी एक्सप्लेनेशन देखिए ये है कि उसके फादर का रोल क्या रहा। उसके फादर का रोल ये रहा कि वो उसके फादर इतने हार्ड वर्किंग थे कि उससे वो मिलने भी नहीं आ पाते थे टेनिस। उसकी वो, वो दिन रात इसलिए काम करते थे जिससे उसका टेनिस की फ़ीस भर पाएँ और वो दिन रात काम करते थे। ये गलत हो गया बच्चे, तो आप यहाँ से इसका आंसर देख लेना। और इसका हम जो हम करने वाले हैं क्वेश्चन बस गलत एलोबरेट कर दिया था मैंने। How did Maria Sharapova learn, उन्होंने जल्दी कैसे सीख लिया था कि जो उनकी एक्सीलेंस है उसका उन्हें बड़ा, बहुत बड़ा कीमत चुकानी पड़ी है। तो इसका आंसर देखेंगे हम। देखिए task two question number four, यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन है, कंफ्यूजन हो जाती है। In USA Maria Sharapova had a face heart wrenching two year separation from her mother. उन्होंने यूएस में दो साल हार्ट रेचिंग बोलते दिल तोड़ने वाली, एकदम दिल को बिल्कुल तोड़ देने वाली सेपरेशन अपनी माँ से उन्होंने सही थी। This separation made her learn an important lesson that tennis excellence would only come at price. के उन्हें इस टेनिस में एक्सीलेंस होने के लिए बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी, वो समझ गई थी। When she was four year She start her career in tennis, इसलिए उन्होंने शी वॉज फोर ईयर्स, वो जब when she was four years, जब वो चार साल की थी, उन्होंने टेनिस का जो करियर था वो स्टार्ट कर दिया था, मतलब खेलना शुरू कर दिया था। और चार साल में उन्होंने अपना, चार साल में उन्होंने अपना करियर बिल्कुल वो टॉप पर पहुंच गई थी। इवन चार, विद इन चार, फोर ईयर्स वो टॉप पर पहुंच गई थी। अब टास्क थ्री देखेंगे हम। You have read, इसमें आपको हंड्रेड से वन ट्वेंटी वर्ड का आपको वर्ड्स लिखने हैं अपने कोई आंसर में। You have read about the journey, life journey Santosh Yadav की पढ़ी, Maria Sharapova की, आपको कंपैरिजन करना है दोनों में। तो हमारा आंसर होता है इसका, देखिए संतोष यादव, Maria Sharapova दोनों। संतोष यादव के जो पेरेंट्स थे वो लैंडलॉर्ड थे और वो अफोर्ड कर सकते थे जो, जो वो चाहती थी करना, लेकिन इनके माता पिता हार्ड वर्किंग थे और उन्होंने अफोर्ड किया उसके लिए। Wishing always study a bit more and with father slowly getting use to her urge. उसने मतलब उसे ज़्यादा अपने पिता से, संतोष यादव को अपने पिता से ज़्यादा अर्ज मतलब बोलते हैं कि रिक्वेस्ट करनी पड़ी, लेकिन इधर इसके माता पिता जो थे वो दोनों ही उसके लिए बहुत ही डिवोटेड थे अपनी बेटी के लिए। नेक्स्ट देखिए, जो एंड्योरेंस एंड इमेजिंग मेंटल, वो उनके संतोष यादव के पास एंड्योरेंस और इमेजिंग मेंटल था और इनके पास क्वालिटी थी, इनकी मेंटल टफ थी वो। नेक्स्ट है culmination of her hard work and sincerely come, उनका जो हार्ड वर्क सामने आया 1942 में और उनका आया 22 अगस्त 2005 में, जब उन्होंने वर्ल्ड की नंबर वन पोजीशन की टेनिस महिला बनी वो। और उन्होंने वहाँ फिर संतोष यादव ने 1942 में झंडा लहराया, ट्राई जो हमारा तिरंगा है वो झंडा लहराया था माउंट एवरेस्ट पर, आपको याद होगा पिछले वक्त में पढ़ा था। फिफ्थ में देखिए, it held it indescribable, it felt proud and Indian. वो अपने जो भारतीय होने के इस जो उनकी फीलिंग्स है उसको व्यक्त नहीं कर पाती, वो कहती है कि मुझे भारतीय होने पर गर्व है। ऐसे ही वो कहती हैं कि मेरा ब्लड जो टोटली रशियन है और मैं उनके लिए खेलूँगी रशिया के लिए अगर वो चाहेंगे। तो इस तरह से डिफ्रेंशिएट हो जाता है दोनों में। अब क्वेश्चन नंबर लास्ट है, टास्क टू, क्वेश्चन नंबर टू है। इमेजिन करिए कि अगर Maria Sharapova आपके स्कूल में आती हैं, आपको स्कूल की मैगजीन में लिखने के लिए आपको रेस्पॉन्सिबिलिटी है, रेस्पॉन्सिबिलिटी मिली है कि आपको इंटरव्यू लेना है Maria Sharapova का स्कूल मैगजीन में लिखने के लिए। तो डिज़ाइन करना है आपको क्वेश्चन, तो इसका इसे करेंगे हम। देखिए, If Maria Sharapova will come in our school, अगर Maria Sharapova हमारे स्कूल में आती है, we will warm welcome to her, मैं मतलब हम उसका वार्म वेलकम करेंगे, गर्मजोशी स्वागत करेंगे। I will congratulate her on success, और मैं कांग्रेचुलेट मुबारकबाद दूंगी उसकी सक्सेस के लिए। I wish like to ask some question to her, और मैं ये वाले क्वेश्चन उससे पूछना चाहूँगी, कौन कौन से। From when she is playing tennis, वो कब से टेनिस खेल रही हैं। How much satisfaction she felt when she wins for her country, कितनी सेटिस्फेक्शन मिलती है उन्हें जब वो अपने देश के लिए जीतती हैं। How much difficult for him to being separate with her mother, उनके लिए अपनी माँ से दूर रहना कितना मुश्किल रहा, उन्होंने कैसा वो टाइम अपना सहा, क्या सोचा उन्होंने। How was how much difficulties she face in her career, और उनके करियर में क्या क्या परेशानी उनके सामने आई, जिससे कि दूसरों को सीख मिले। ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे जिससे कि दूसरों के लिए इंस्पिरेशन बने वो, कि लाइफ में सबके डिफ़िकल्टीज आती हैं। How does last question, how does she feels on the top of the success, वो जब आज वो टॉप ऑफ द सक्सेस पर हैं तो वो कैसा फील करती हैं। तो एक क्वेश्चन हमने बनाए हैं। तो बच्चों आज की वर्कशीट हमारी कंप्लीट होती है। आई होप आपको समझ आया होगा, Maria Sharapova के स्ट्रगल आपको समझ आए होंगे। तो अगर आपको वर्कशीट समझ आई हो, मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।